नमस्कार दोस्तों, मैं गीता भट्ट, मेरे चैनल Mini School में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम नर्सरी क्लास के मैथ सब्जेक्ट का सिलेबस डिस्कस करेंगे। इसमें मैंने 11 टॉपिक लिए हैं: pre mathconcepts, pre writing strokes, numbers 1 to 50 oral, 1 to 30 written, count and write, match same to same number, match the shapes, backward counting, tick the correct number, what comes after and before, dictation and shapes. Topic है हमारा प्री mathconcept, जिसमें हम इस तरीके से डायग्राम दिखा के बच्चों को चीज़ों में कंपैरिजन करना सिखाते हैं। इसमें मैंने कुछ चीज़ें बनाई हैं, जैसे कि big, small, up, down, short, tall, far, near, heavy, light. अब हम बच्चों को सिखाएंगे this is big, this is big, this is small. इसी तरीके से this is short, this is tall. और फिर हम बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे which is, which is big, which is small, तो बच्चे आंसर देंगे this is big, this is small. इसी तरीके से हम पूछेंगे which is up, which is down, बच्चा बच्चे को आंसर देना सिखाएंगे ताकि बच्चों को कंपैरिजन करने की समझ हो सके। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा प्री राइटिंग स्ट्रोक्स, जिसमें हम बच्चों को ट्रेसिंग फॉर्म में लिखना सिखाते हैं। जैसे कि मैंने कुछ लाइंस बनाई हुई हैं। फर्स्ट है हमारी स्टैंडिंग लाइन, हम इसमें इस तरीके से कराएंगे अप टू डाउन, इस तरीके से सारी लाइंस फिल करवाएंगे। इसी तरीके से स्लीपिंग लाइंस, और फिर बनाई है हमने slanting line right to left, और इसी तरीके से लेफ्ट टू राइट। और ये हैं कर्व्स, जो कि अपवर्ड कर्व, और ऐसे ही हम सिखाएंगे downward curve, right curve and left curve, ताकि बच्चे हाथ घुमाना सीख सकें। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा नंबर्स, जो कि हम 1 से 50 तक ओरल कराते हैं और इनको हम ब्लैक बोर्ड में लिखा के भी करा सकते हैं या फिर हम बोल के भी करा सकते हैं ताकि बच्चों को अच्छे से आ सके। ओरल counting के साथ साथ हम बच्चों को लिखना भी सिखाते हैं। इसके लिए मैंने इस तरीके से डायग्राम बनाए हुए हैं। जैसे 1 है तो 1 के सामने मैंने 1 एप्पल बनाया है। अब हम बच्चों को लिखना सिखाएंगे कि उन्हें 1 कैसे बनाना है। इस तरीके से हम कोशिश करते हैं कि ऊपर से बच्चा नीचे की ओर लिखे हमेशा, ताकि वो आगे जाकर ऐसे 1 बनाना सीखेगा। इसी तरीके से मैंने 2 लिखा है और 2 के सामने 2 एप्पल दिए हैं ताकि बच्चा समझ सके और पहचान सके कि ये 2 है। और इसी तरीके से मैं 2 लिखना सिखाऊंगी। इसने 3 नंबर के सामने 3 एप्पल्स बनाए हैं और इस तरीके से हम बच्चों को फिल करना सिखाएंगे। और ऐसे ही हम 4 लिखना सिखाएंगे और 5।
ये डायग्राम हमने इसलिए बनाए हैं ताकि ये अट्रैक्टिव लगे और ऐसे आप भी बना सकते हैं और बच्चों को इसको करने में इंटरेस्ट भी आता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा लुक एंड राइट। इसमें बच्चे को हम डायरेक्ट लिखना सिखाते हैं, जिसमें मैंने वन लिखा है तो बच्चों को हम इस तरीके से डायरेक्ट वन लिखना सिखाएंगे और इसी तरीके से टू लिखना सिखाएंगे और ऐसे ही थ्री, फोर एंड फाइव। इसके लिए मैंने सारी चीज़ें एक ही पेज में करा दी हैं, लेकिन ये हम वन एक दिन लिखाएंगे, ऐसा ही पेज होमवर्क में देंगे। इसी तरीके से टू भी हम एक पूरे पेज में लिखेंगे और बच्चा पूरा पेज फिल करेगा, उसके बाद तब नया पेज देंगे और ऐसा ही पेज होमवर्क में भी देंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा काउंट एंड राइट, जिसमें हम इस तरीके से ऑब्जेक्ट देख के बच्चे को काउंट करना सिखाते हैं, जिन्हें काउंट करके बच्चा सामने लिखता है। जैसे कि यहाँ पर थ्री बॉल्स दी हैं तो इस तरीके से थ्री लिखना सिखाएंगे। ऐसे ही मैंने फोर ट्रीज बनाई हुई हैं जिसके सामने बच्चे को काउंट करके इस तरीके से लिखना सिखाएंगे। ऐसे ही आइसक्रीम दी है और अगर ये वन है तो सामने हम वन लिखना सिखाएंगे। ऐसे ही मैंने फोर कप्स दिए हैं जिसके सामने हम काउंट करके यहाँ पे लिखना सिखाएंगे। ऐसे ही मैंने फाइव ओवल shapes दिए हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पर फाइव लिखना है। पहले हम बच्चों को इस तरीके से अच्छे ढंग से समझाते हैं, हम खुद लिखना सिखाते हैं, फिर बाद में हम जब टेस्ट देते हैं तो उसमें हम बच्चे को ये बना के देते हैं ये वर्कशीट, और बच्चा इनको काउंट करके फिर यहाँ पर खुद फिल करता है। जैसे कि वन टू थ्री, तो यहाँ पर बच्चा लिखेगा काउंट करके, सॉरी थ्री। इसी तरीके से बच्चा यहाँ पर बनाएगा फोर, और ऐसे ही यहाँ पर वन आइसक्रीम है तो यहाँ पर लिखेगा वन। इसी तरीके से वो काउंट करके लिखना सीखेगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा match same to same number. इसमें बच्चा, बच्चे को हम इस तरीके से सिखाते हैं, अगर यहाँ पर वन लिखा है तो आप यहाँ पे देख के वन को वन से मैच कीजिए, और इसी तरीके से टू से टू को मैच करना है, और आगे फिर थ्री को थ्री से मैच करना है, और इसी तरीके से फोर को फोर से और फाइव को फाइव से। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, हम पहले बच्चों को सिखाते हैं, ये वर्कशीट हम उनको पेपर में देते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बैकवर्ड counting. जब बच्चे को ठीक से counting आ जाती है फाइव तक, तो फिर हम उनको रिटन और ओरल बैकवर्ड counting सिखाते हैं, जैसे कि फाइव फोर थ्री टू वन। इसी तरीके से आगे है हमारा टिक द करेक्ट नंबर। मैंने कुछ नंबर दिए हैं और उसके सामने नंबर लिख दिए हैं, जैसे कि वन दिया है तो यहाँ पर मैंने थ्री नंबर्स लिखे हैं, टू वन थ्री। यहाँ पर बच्चा रिकॉग्नाइज करके वन पे टिक करेगा।
और इसी तरीके से फोर दिया है तो फोर के सामने टिक करेगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा what comes after and before. इसमें हम बच्चे को इस तरीके से सिखाते हैं, जैसे मैंने टू दिया है तो टू के बाद थ्री आता है, ऐसे ही फोर के बाद फाइव आता है और वन के बाद टू आता है। तो हम फिर बच्चे से बोलेंगे व्हाट कम्स आफ्टर टू, तो इस तरीके से बच्चा लिखेगा थ्री। और इसी तरीके से हम बोलेंगे व्हाट कम्स आफ्टर फोर, तो बच्चा लिखेगा फाइव। और इसी तरीके से व्हाट कम्स आफ्टर वन, तो टू। ऐसे ही हम बच्चों को बिफोर भी सिखाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा डिक्टेशन, जिसमें बच्चे को हम बोल के लिखाते हैं, जैसे कि बच्चा सुनेगा और फिर लिखेगा। जैसे कि हम बोलेंगे वन लिखो तो बच्चा वन लिखेगा। इसी तरीके से हमने बोला फाइव तो बच्चा लिखेगा फाइव। ऐसे ही हम बोलेंगे फोर तो बच्चा लिखेगा फोर। लास्ट टॉपिक है हमारा शेप्स। इसमें हम बच्चों को शेप्स की पहचान कराते हैं, जैसे कि ट्रायंगल, रेक्टेंगल, सर्कल और स्क्वायर। नर्सरी क्लास के बच्चे को हम ये चार चीज़ें कराते हैं और इनको हम बुक से दिखाकर बच्चों को अच्छे ढंग से सिखाते हैं कि ये ट्रायंगल है, ये रेक्टेंगल है, ऐसे ये सर्कल है और ये स्क्वायर है। शेप्स कराने के बाद मैंने इस तरीके से एक वर्कशीट बनाई है, जिसमें मैंने इसी शेप के सामने ऑब्जेक्ट बनाए हैं, जिनको मैं बच्चों को अच्छे से समझाऊंगी कि कौन सी चीज़ कौन सी शेप में है और इसी तरीके से हम इनको मैच करना सिखाएंगे। इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक ट्रायंगल के सामने एक उसी शेप में कैप बनाई है। इस तरीके से हम मैच करना सिखाएंगे। ऐसे ही फिर हम स्क्वायर में मैच करना सिखाएंगे। ये मैंने स्क्वायर के शेप में कैरम बोर्ड बनाया है, जिसको हम इस तरीके से मैच करना सिखाएंगे। और ऐसे ही हम सर्कल है इसे मैच करना सिखाएंगे। और इसी तरीके से एक एनवलप बनाया है रेक्टेंगुलर शेप में, इसको मैच करना सिखाएंगे। इस वीडियो में मैंने फाइव नंबर लेके सभी टॉपिक कवर किए हैं। इसी तरीके से आप आगे भी करा सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.